ये है साप की शराब, असली साप की शराब इसे देखते ही मैं समझ गया था कि ये चाइना की हरकत होगी जहां इसे मज़े से पिया जाता है और जेपैन एंड वियतनाम में भी इसे बनाने के दो वहियात तरीके हैं और दूसरा वाला सबसे जादा सबसे पहले ये एक जहरीले साप को पकड़ कर उसे साफ करके चावल से बनी शराब में डाल कर जिंदा बंद कर देते हैं और फ्लेवर बढ़ाने के लिए उसमें बिच्छू और छिपकली भी डाल कर 3-6 महिने तक तडब तडब के मरने के लिए छोड़ देते हैं शराब के अंदर का इथेनॉल उस साप के जहर को बेसर कर देता है और फिर ये उसे गटक जाते हैं दूसरे तरीके में साप को बुरी तरह मार कर उसका खून और पित को शराब में मिला कर तुरंत पी जाते हैं